Hi guys, welcome back to my channel. आपका एक बार फिर से मेरे channel पे swagat है और मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो बच्चे कई दिन से कर रहे थे कि मम्मी कुछ स्पेशल सा नाश्ता बनाइए, कुछ स्पेशल सा बनाइए, रोज़ सुबह स्कूल जाना हबड़ हबड़ में। तो आज है उनकी छुट्टी, तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ स्पेशल सा बना के दिया जाए उन्हें। तो आज मैं बना रही हूँ उनके लिए छोले भटूरे। और आज की video रिक्वेस्टेड video है एक, जो मुझे बहुत लोगों के कमेंट आए थे कि दीदी प्लीज़ आप घर पे pitambari kaise banate hain वो बताइएगा। तो आज मैं भी वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको वो पसंद आएगी और आप भी घर में ट्राई करोगे। बहुत कम पैसे में बहुत अच्छे से बन जाती है वो, और उसका काम जो result आता है ना बहुत ही यूनिक आता है, बहुत ही अच्छा result है उसका निकल के आया है। मैं यहाँ छोले की भटूरे की किसी चीज़ की रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैं कई बार ये कर चुकी हूँ, फिर बार बार वही रिपीट करना, आप भी बोर होगे मैं भी बोर होंगी। तो इसलिए मैं आज कोई रेसिपी या कुछ शेयर नहीं कर रही आपके साथ में, डायरेक्ट मैं video शूट कर रही हूँ। तो यहाँ बन गए हैं गरम गरम भटूरे, उधर कढ़ाई में बन रहे हैं छोले। छोले बन चुके थे, सुबह ही मैंने बना लिए थे। अब मैं उन्हें गर्म करके बच्चों को दे देती हूँ पहले नाश्ता। तो ये बच्चों की लगा दी है मैंने प्लेट, एक एक करके दूंगी दोनों को। तो यहाँ गरम गरम छोले, गरम गरम भटूरे हैं, तो आइए आप भी खाइए गरम गरम छोले भटूरे। कभी कभी इतना ऑयली चल जाता है, लेकिन बच्चों का तो क्या है, बच्चों को तो रोज़ ऐसी चीज़ें खिला लीजिए आप तो वो रोज़ खाना चाहते हैं, लेकिन रोज़ तो ये पॉसिबल नहीं है, इसीलिए कभी कभार। अभी उस दिन बर्थडे में गए थे तब भी लोगों ने छोले भटूरे खाए थे, आज फिर छोले भटूरे। तो वो तो आप दोनों टाइम तीनों टाइम खिला दीजिए बच्चों को, तो बच्चे खा लेते हैं आराम से। तो वो लोग खा रहे हैं, दोनों भाई बहनों की मैंने प्लेट लगा दी थी, दोनों भाई बहन अंदर खा रहे हैं। तो चलिए उनको और दे आते हैं, तब मैं आपसे करती हूँ बात। कपड़े धुल चुके हैं मेरे, पूजा पाठ वगैरह जितना भी मेरे सुबह के काम होते हैं वो मैं सब निपटा चुकी हूँ। बच्चों का इंतज़ार कर रही थी कि कब उठे, नहा धो के निपटे तब मैं बनाऊँ। तो उन लोगों को नहा लिया धो लिया सबने, सब काम उनके भी निपट गए हैं। अब वो दोनों कर रहे हैं भाई बहन अंदर बैठ के नाश्ता, तो उनको नाश्ता करा देती हूँ और अपने भी कर लेती हूँ। फिर फिर ली थी मैंने आज सब्जी, तो बैगन है, हरी मिर्ची है, शिमला मिर्च है, टमाटर और लिया था साथ में पालक। तो वही सब मैं लेके धो के और इन्हें थोड़ी देर में धूप में रखती हूँ। और ये गोभी, ये सब मैं धो, धो देती हूँ और उनके बाद इसे धूप में रख के थोड़ा सा सही हो जाएंगे, पानी सूख जाता है तो मैं फ्रिज में लगा दूँगी। तो ये है। आइए तो अब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ pitambari की रेसिपी। तो चलिए फिर अब pitambari बनाते हैं, कैसे बनता है, कैसे यूज़ होता है, वो सब मैं आपको डिटेल से बताऊंगी। आपको पता है कहीं कहीं pitambari मिलती नहीं है और मिलती है तो थोड़ी कॉस्टली मिलती है। यहाँ मैं घर के बेसिक चीज़ों से आपको pitambari बनाना बताती हूँ। तो इसके लिए मैंने ले लिया है दो चम्मच आटा। ये सब घर में आराम से मिल जाता है, कोई ज़्यादा खर्चा वर्चा नहीं है इसमें। एक चम्मच टाटरी है ये, या सिट्रिक एसिड बोल लीजिए आप, या नींबू का सत्र बोल लीजिए, कुछ भी बोल लीजिए वो है। एक चम्मच मैंने ले लिया है खाने वाला नमक, कोई सा भी आप नमक यूज़ कर सकते हो।
थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने ज़रा सा और इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें दो चम्मच सर्फ, टाइड, कोई भी वॉशिंग पाउडर जो आप घर में डेली यूज़ करते हो वो ले लीजिए। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और इसमें सा यदि बाज़ार जैसा लुक देना है तो थोड़ा सा फूड कलर मिला दीजिए, नहीं तो आप इसे ऐसे भी रहने दीजिए। मैंने आपके लिए थोड़ा सा डाला था, एक पिंच बराबर डाला था, लेकिन वो कलर नहीं आया क्योंकि सामान ज़्यादा है, कलर कम था तो वो कलर नहीं आया, हल्का हल्का सा आया था। तो कोई बात नहीं, आपका है मन तो आप डाल लीजिए, नहीं है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, इसका कोई ज़रूरी नहीं है, नहीं डालना ही डालना है हमें, ये ऑप्शनल है। अब मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इन्हें पीस लूँगी और एकदम महीन पेस्ट बना लेना है हमें। मैंने पेस्ट बना, सॉरी पाउडर बना के एक महीन पाउडर बना लेना है। पाउडर बना के मैंने इसे दूसरे डिब्बे में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो ये ग्लास मैंने आपको पहले दिखाया था, फिर से दिखा रही हूँ, ये वही ग्लास है। अब आप ग्लास में हल्के से पानी की छींटे मार दीजिए, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, हल्का सा बस छींटा मार लीजिए पानी के। और ये स्क्रब ले लीजिए आप एक, और उस पर ये लगा के अच्छे से ग्लास को धो लेना है। जैसे हम नॉर्मल बर्तन धोते हैं बिल्कुल वैसे ही धोना है, ज़्यादा रगड़ना नहीं है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस हल्के हाथ से जो ये हमने पाउडर बनाया है ये सब में लगा देना है पूरे में। आप चाहो तो बहुत गंदा है तो आप थोड़ी देर लगा के रख दीजिए इसे और बाकी के काम निपटा लीजिए। यदि नहीं ज़्यादा गंदा है तो आप बस इसे हल्के हाथ से एक बार स्क्रब कर लीजिए। जहाँ निशान है वहाँ थोड़ा सा रगड़ दीजिए ढंग से, वरना आप ऐसे ही हल्का सा कर लीजिए। देखिए आप कितने कम टाइम में कितना अच्छा हो गया है मेरा साफ़ ये। अब मैं इसे नॉर्मल पानी से धो लूँगी। एकदम चमाचम निकल के आता है ये, बहुत सुंदर साफ़ हो जाते हैं इसे। इसे आप तांबे के, पीतल के, लोहे के, किसी के भी बर्तन साफ़ करिए, बहुत अच्छे से साफ़ होते हैं। तो कैसा लगा आपको मेरा pitambari का ये, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। यदि जरा सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलती हूँ मैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए राधे राधे, खुश रहिए, मस्त रहिए।